नमस्कार, Stock With Avi में आपका स्वागत है। सर, एक railway में एक नई न्यूज आई, नई कल ही न्यूज आई है कि railway में एक कवच प्रणाली विकसित की जाएगी। अब ये कवच प्रणाली क्या होती है, क्योंकि railway में काफ़ी एक्सीडेंट होते रहते हैं, तो उस एक्सीडेंट को रोकने के लिए भारतीय सरकार ने, भारतीय सरकार ने किया है कि एक कवच पहले से भी चल रहा था, कवच प्रणाली को और विकसित किया जाएगा। तो देखते हैं क्या न्यूज़ है पहले, उसके बाद हम देखते हैं क्या इसके लिए कौन-कौन सी कंपनियां उन्होंने की हैं कि कौन-कौन सी कंपनियों को, कौन-कौन सी कंपनियों को लेके आया जाए जिससे कवच प्रणाली को विकसित किया जाए। तो इसके लिए कौन सी कंपनी को टेंडर दिया जाएगा, सारा कुछ बताते हैं न्यूज़ में। तो पहले चलते हैं, पहले जानते हैं कवच क्या है। देखिए सर, ये होता है, यह एक डिवाइस की तरह होता है, जो डिवाइस ही होती है जो ट्रेन के इंजन के अलावा railway के रूट पर भी लगाई जाती है, जिससे दो ट्रेनों को एक ही ट्रैक पर एक दूसरे करीब आने पर सिग्नल मिल जाए और इंडिकेटर या अलार्म मिल जाए, जिसके जरिए उसके पायलट को सूचना हो जाए और वह एक्सीडेंट होने से बच जाए। तो देखते हैं कल की न्यूज़ पहले देखते हैं, उसके बाद देखते हैं कौन-कौन सी कंपनियों को उन्होंने न्यूज़ में ही बताया है। अब देखिए सर, ये जो दिया गया है कि इंडियन railway पाँच, पाँच हज़ार crore mega tender for introducing the Kavach automatic train protection, मतलब ये ट्रेन प्रोटेक्शन के लिए उन्होंने पाँच हज़ार लगभग पाँच हज़ार करोड़ के एक मेगा टेंडर दिया है जो कि railway को दिया जाएगा। और इसके लिए इन्होंने कवच को अधिक से अधिक विकसित करने के लिए बताया है कि ये जो लिखा है इसमें, पहले ही कवच के टेंडर दिए गए थे, पहले दिया गया 2021 में, जो कि केवल 3000 किलोमीटर कवच वो कर रहा था, कवर कर रहा था। अब ये लगभग सात हज़ार किलो, सत्तर हज़ार किलोमीटर को और कवर करेंगे, इसलिए इन्होंने जो टेंडर दिया है इतना बड़ा टेंडर दिया है। और ये देखिए कंपनी कौन-कौन सी इसमें शामिल की है इन्होंने, इन्होंने तीन कंपनी इसमें बताई हैं। एक तो HBL power system और एक कैरनेक्स माइक्रो सिस्टम और एक मेधा, मेधा सर्विस। तो इनको तो इनका तो अनुमान है कि इन कंपनियों को, लेकिन अगर बाहर से भी अगर कुछ टेंडर दिए गए कंपनियों को तो उसमें भी एक आध कंपनी हो सकती है, जैसे उनमें से काइनस कंपनी जो टेक्नोलॉजी है वो भी कंपनी प्रमुख हो सकती है। तो अब इसमें जो कंपनी बताई गई है उनका जरा देखते हैं, टेक्निकल और फंडामेंटल देखते हैं कौन सी कंपनी इसमें ली जाए जिसको कि हम लोग, अभी तो ये शुरुआत हुई है कवच की, तो हम इसमें कौन सी कंपनी लें जिससे कि अधिक से अधिक बेनिफिट हो सके। क्योंकि अब तो कवच लगना शुरू होंगे, जब कवच लगना शुरू होंगे, बनना शुरू होंगे, तो यहाँ से जो प्रॉफिट है लगभग मल्टीपल होगा। तो इस कंपनी को देखते हैं कौन कौन सी कंपनी इसमें, जो तीन कंपनी बताई, मेधा सर्विस तो इसमें लिस्टेड है नहीं है, लेकिन ये दो और कंपनी है उनको देखते हैं, कर्नेक्स माइक्रो सिस्टम और HBL power system, दोनों के फंडामेंटल और एक काइनास टेक्नोलॉजी, तीनों के देखते हैं और तीनों में कौन सी बेस्ट है वो देखते हैं। तो सबसे पहले लेते हैं हम कर्नेक्स माइक्रो सिस्टम। तो इस कंपनी चलते हैं कर्नेक्स माइक्रो सिस्टम, इस कंपनी को देखते हैं तो आज भी इसमें पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगा है और कल जब से कल से ये न्यूज आई है तब से ये कंपनी में अपर सर्किट लग रहा है। और इसको देखिए 716 करोड़ कम का मार्केट कैप है और इसकी मौजूदा कीमत चार सौ छब्बीस रुपये है। और अगर बुक वैल्यू देखा जाए तो बावन का है, फिफ्टी टू का है। आर ओ सी इसकी माइनस की उन्नीस पॉइंट नौ परसेंट है, आर ओ ई माइनस की छब्बीस पॉइंट तीन परसेंट है। अब जब से न्यूज आई है तो ये लगातार अपर सर्किट दे रही है।
अगर इसका इक्विटी डेप्ट और इक्विटी देखा जाए तो जीरो पॉइंट टू जीरो है और ईपीएस भी माइनस का है, ठीक है सर। और देखिए बिक्री जो सब कुछ माइनस ही चल रहा है, प्रमोटर होल्डिंग उनतीस पॉइंट दो है और D I I holding zero point zero one है, मतलब कुछ भी नहीं है अभी तो। अगर इस कंपनी को फंडामेंटल अगर अभी देखा जाए तो अभी इसका कुछ भी नहीं है, ठीक है सर। अब इस कंपनी को देखते हैं कि क्या मतलब ये जो जब से आई है, न्यूज आई है, तब से ये अपर सर्किट पे चल रही है, न्यूज बेस अपर सर्किट पे चल रही है। तो इसको अगर देखा जाए, इसका रिजल्ट भी थोड़ा देख लिया जाए अगर, तो रिजल्ट देखते हैं पहले तो क्वार्टरली परिणाम देखते हैं इसका, उसके बाद देखते हैं क्या है फिर इसमें। तो क्वार्टरली अगर देखा जाए तो फंडामेंटल वगैरह देखा जाए तो इसका सब कुछ माइनस ही है, नेगेटिव है सब कुछ, minus four point two six, minus three point five zero. तो और ज़रा इसको ज़रा चार्ट पे भी देख लेते हैं, क्योंकि इसका जो फंडामेंटल है वो तो कहीं से इतना मजबूत नहीं दिखाई दे रहा है कि इसमें क्या हो सकता है, लेकिन अब न्यूज आया है तो न्यूज बेस पे लगातार तेज़ी बनी हुई है। तो अब इसका ज़रा चार्ट भी देख लेते हैं एक बार, क्या कह रहा है चार्ट। अब देखिए चार्ट पे भी इसको अगर देखें हम लोग तो चार्ट पे इसको क्या हो रहा है इसमें। अब देखिए सर, इसको अगर देखा जाए तो ये चार्ट पे बिल्कुल पहले इसने हाई कितने का लगाया है, लगभग हाई लगाया है इसने सात सौ चौदह का। उसके बाद ये लगातार एक एम पैटर्न बना के और लगातार नीचे की ओर गिरती चली आई है। अब जब से इसमें न्यूज आया है तब से इसने ये एक बुलिश कैंडल बनाई है और यहाँ से ही ऊपर की ओर चल दी है। तो अब इसमें एकदम जैसे न्यूज आई है और एकदम न्यूज बेस पे इसमें एकदम एंट्री लेना तो उचित नहीं है। और थोड़ा इसका फंडामेंटल और भी मेरी राय में तो थोड़ा इसका फंडामेंटल और थोड़ा मजबूत हो जाए तब इसमें अगर एंट्री ली जाए तो वो ज़्यादा उचित है, क्योंकि सारा कुछ माइनस है, ईपीएस माइनस है, सब कुछ माइनस है, ठीक है सर। अब अगर दूसरा स्टॉक देखते हैं, दूसरा स्टॉक है सर इसमें HBL power. एक कंपनी अब HBL power system, इसका भी नाम आया HBL power का। तो इसका सीधा मैं चार्ट पे लेके आया हूँ। फंडामेंटली काफ़ी मजबूत कंपनी है ये, इसमें कोई दिक्कत नहीं है फंडामेंटल में। ये कंपनी अभी तक एक ट्रेंड लाइन पे चल रही थी, ट्रेंड लाइन के सपोर्ट पे आगे बढ़ रही थी और ये कुछ समय में फिर ये एक साइडवेज आई काफ़ी अच्छा रिटर्न देने के बाद। जब ये साइडवेज आ गई है कंपनी जब, तो इस कंपनी को साइडवेज में देखें, अगर ये कंपनी यहाँ से ये रेट निकालती है लगभग, अब ये अच्छे जोन में आ जाएगी 530 के ऊपर, फिर ये कंपनी लगभग 530 के बाद पाँच और ये 600 की तरफ बढ़ेगी। तो अच्छा इन्वेस्टमेंट तो वही होगा जब ये 600 के ऊपर बढ़ने लगे यहाँ से, तो फिर आप ये फ्रेश हाई लगाएगी और फ्रेश हाई लगा के ये कंपनी आराम से अगर इसको टेंडर मिलते हैं तो ये आराम से बहुत अच्छी, बहुत मजबूती से निकलेगी कंपनी और आपको अच्छा रिटर्न दे जाएगी। और यहाँ से ये लगभग दूनी होने की भी संभावना है, क्योंकि काफ़ी अच्छी चलेगी। जब इसको इतना टेंडर मिलेंगे तो ये बहुत बहुत ही, क्योंकि पिछले साल भी ये चली थी, पिछले एक साल में इसने काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है। तो यहाँ से फिर अगर इस कवच की न्यूज़ के बाद तो अगर इसको कवच मिलते हैं, कवच की न्यूज़ इसे मिलती है और टेंडर इसे मिलते हैं, तो ये काफ़ी कंपनी यहाँ से ऊपर जाएगी। और चलो तीसरी कंपनी देखते हैं, अगर बाहर से टेंडर अगर होते हैं तो अप्लाई करती हैं कंपनियाँ, तो एक कंपनी है कायनास टेक्नोलॉजी, उसकी तरफ हम देखते हैं।
ये कंपनी है सर कायनास टेक्नोलॉजी। अगर बाहर से टेंडर अप्लाई करने को होते हैं तो फिर कंपनी को अगर मिलते हैं तो इसमें इस कंपनी का भी नाम भी प्रमुखता से आता है, कायनास टेक्नोलॉजी। बहुत ही बेहतरीन कंपनी है। इस कंपनी को अगर आप देखें फंडामेंटली मजबूत है और ये इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चर में भी काम कर रही है, क्योंकि अब इंडिया इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चर का भी हब बनने वाला है तो उसमें भी काम कर रही है। तो इस कंपनी का ट्रेंड लाइन अगर इस पर खींचें तो ये देखिए आप कितनी कितने बढ़िया तरीके से ये ट्रेंड लाइन पर चल रही है। यहाँ से फिर इसने ऊपर की ओर लगातार हाई बना रही है, फिर उसने ऊपर की ओर यहाँ से ये तोड़ा, इसने ब्रेकआउट तोड़ने के फिर ब्रेकआउट देने के बाद फिर ये ऊपर की ओर चलने लगी है। तो बहुत ही ये देखिए आप ती, तीन हज़ार तिरानवे के बाद फिर इसने एक नया हाई लगाया और ये लगभग चार हज़ार तक पहुँच गई है। ये कंपनी कितने पहुँच गई, लगभग चार हज़ार तक पहुँच गई। तो इस कंपनी को भी, इस कंपनी को आप जरूर फोकस में रखें, कायनास टेक्नोलॉजी। और कायनास टेक्नोलॉजी के बाद आपकी ये कंपनी आई, क्या कहते हैं, एक company HBL power system. और HBL power system के बाद जो कंपनी आई निकल के आपकी, ये देखिए ये यहाँ से कितनी ज़बरदस्त तरीका से लगातार मूव दे रही है। तो कायनास टेक्नोलॉजी को आप उस पर रखें नज़र पे, एक HBL power system को रखें। हाँ, और उस जो क्रेन्स टेक्नोलॉजी थी उस कंपनी को, जो एक और कंपनी थी उसको अभी न लें, क्योंकि उसका थोड़ा सा फंडामेंटल इतना मुझे मजबूत नहीं दिखाई दे रहा है। तो जब फंडामेंटल मजबूत, कहीं हमारे पास दो कंपनियाँ हैं ऑलरेडी, कायनास टेक्नोलॉजी है, HBL power system है, तो हम क्यों ना इनमें इन्वेस्ट करें। अगर, अगर ये न्यूज़ आती है तब भी ठीक है कि कवच की अगर इनको टेंडर मिलता है, अगर कवच का भी टेंडर नहीं मिलता तो कायनास टेक्नोलॉजी तो बेस्ट कंपनी है सर। ठीक है सर, इसी के साथ हम वीडियो खत्म करते हैं। और अगर तीनों बताए हुए शेयर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। धन्यवाद।